क्लास सेवंथ नाव तोड़ विल डिसकस चैप्टर नाइन इन जोग्रोफी लाइफ इन टेम्परेट रीजन्स तो इस चैप्टर में यह हम पढ़ेंगे इन इंचरल वेजीटेस्टन इफस प्राव न एरिया नेचरल वेजीटेस्टन एक रिया से दूसरी अरिया में भी सकता है। where climatic conditions support forest cover while there are other reasons where moderate condition prevails and are some suitable for grassland कुछ रिजन ऐसे होते हैं जहां पर forest होते हैं कुछ रिजन ऐसे होते हैं जहां पर की जो है grasslands होते हैं in this chapter we will focus on temperate grassland इस chapter में temperate grassland के में discuss करेंगे temperate grassland extent extent in mid latitudes between 40 degree to 55 degree in northern and southern hemisphere so temperate grassland जो है यह 40 degrees 55 degree northern say southern hemisphere में है the climatic here in moderate and grass from the dominant vegetation cover यहां का जो climate होता है वो moderate होता है और कहीं कहीं इस प्रकार से दिखाई पड़ेगा आपको the temperate grasslands are called prairie in North America temperate grassland को North America में प्रेरी नाम से जाना जाता है ग्रासलेंट का मतलब घास के मैदान और South America में इन grassland को Pampas नाम से जाना जाता है eurasia में इनको steps नाम से जाना जाता है South Africa में इनको gözals जाना जाता है और Australia मेंों राजपै की करेंगे और और साउथ अपरीका के वेल्ड के बारे में डिस्कस करेंगे अच्छा कि दप्रेरी इस आर लोकेटेड इन कनाड़ा एंड यूसे लेंग बिट्बीन फुट हिल्स आफ रॉकी माउंटेंज इन वेस्ट एंड ग्रेट लेक्स एंड अलपचिन हाइलेंड इन इस्ट तो यह प के पास में है और इस्ट में यहां बात की जाए तो अलपचिन हाइलेंड और ग्रेट लेक के पास है दे रीजन इन जनरली फ्लैट विच्टन पॉर्शंस हैं अडिलेटिंग टेरंस राइजिंग तोर्स वेस्ट एंड साउथ यह जो रीजन है फ्लैट रीजन है इन दे मिसिपी मैं सोरी ओयो और डकोटा एंड गनाडा इती रेंड रिवर तो यह जो एडिया है योसे में यह ड्रेंड होता है रीवर मिसिपी से और मिस्टोरी से ओयो और डकोटा से कनाड़ा में यह सच चत्वान से होता है और इसकी ट्रिविट्रीट से यह जो है ड्रेंड किया आता है इसकी सिचाई की जाती है पानी इनको दिया जाता है क्लामिट यह प्रेरी है यह आपको दिखाई पड़ेगा यहां पर एक्स्ट्रीम क्लामिट है दब रिन्ट विंटर्स और इक्स्ट्रीम ली कोल्ड विट टेंपरेचर रीचिंग अप्टो मैनस ट्वेंटी डिग्री अन समर और वार्म बिट ट्वेंपरेचर राइजिंग ए होती है यहां थंड़क बहुत पड़ती है यहां थंड़क माइनस 20 डिग्री सेल्सियस तक पहुंच जाती है और गर्मी यहां 20 डिग्री सेल्सियस तक यहां गर्मी होती है तो the difference between day and night temperature is also very high यहां दिन और रात का टेंपरेचर बहुत ही हाई होता है the reason experiences moderate annual rainfall around 50 cm which occurs mainly in spring and summer season यहां जो annual rainfall होती है 50 cm तक होती है especially spring and summer season में there is a snowfall in winter season और यहां पे जाड़े में जो है snowfall यानि बर्फ भी गिरती है बर्फ भी पड़ती है in the absence of any natural variable strong warm winds blow down the eastern slope of rocky mountains और कभी-कभी यहां पर यह हवाएं भी rocky mountains पर ठंडी हवाएं भी बहती है these are called chinook winds इन winds को यह जो हवाएं चलती हैं इनको chinook wind कहा जाता है natural vegetation and wildlife being temperate grasslands the vegetation is here restricted to grasses and serves यहां की जो grassland और vegetation है यहां पे grasses आपको दिखाई पड़ेंगी कैसे जैसे tree such as willows elder and popular are found near the riverbanks source of lakes or on mountain slope यहां पे जो tree पाय जाते हैं वो willow elders के popular के यह ट्री पाय जाते हैं नदियों के किनारी पाय जाते हैं दिघाटी के किनारी पाय जाते हैं the original grasslands have been converted into farmlands as the soil here fertile and can support crops like wheat, maize, potatoes, soybean, cotton and alfalfa जो यहां का original grassland है यह बाद में farmland में convert हो जाता है क्योंकि यहां की soil बहुत fertile होती है उप जाओ होती है तो इसलिए यहां कुछ crops भी होती है जिसमें की wheat यह यहां पैदा होता है मेज यहां पैदा होता है potato भी खेती यहां होती है soybean भी होता है cotton भी होता है alfalfa होता है rainfall is low salt classes grow and such areas are suitable for cattle rearing यह rainfall बहुत कम होती यह बरसात ranches यहां के जो large cattle farm होते हैं उनको ranches नाम से जाना जाता है रेंच और large farms where cattle reared for milk and meat ranches जो होता है यहां पर large farm होता है जहां पर की cattle यानी पशूओ पाले जाते हैं किस इसके लिए milk और meat के लिए यहां पर पशूओ पाले जाते हैं उनको को large farms को these are managed like factories इसको फैक्ट्रि कीतरा मैनेज किया जाता है cowboys are the main workers here यहां के जो काम करने वाले वरकर होते हैं उनको cowboys नाम से जाना जाता है cowboys wildlife and prairies includes wolves कोईटस जैकॉल प्रैरी जटॉक्स एंटिलोप रैविट्स रैटिस्नेक एट सेटरा यहां पर यह सब जानवर पाय जाते हैं विशन और अमेरिकन बुफैलो वाज दो मोस्ट कामनली फाउंड एन अनिमल इन दिस रिजन यहां पर विशन या अमेरिकन बुफैलो पाया जाता है जो कि यहां का सबसे कॉमन अनिमल पाया जाता है तो यह प्रोटेक्टेड इसकी बहुत बड़े पैमाने पर सिकार किया जा रहा था इसकाव इसको फर के लिए कोट के लिए मीट के लिए इसका बहुत बहुत किया जाता था बड्स लाइक ऑल्स ऑंडश्त और इगल और फॉंड इन दप्रेयरी यह यहां पर बड़्ड पाय जाती है पीपल प्रेरी के जो ग्रास लैंड है यहां पर उपजाओ फॉर्म लैंड तो हई है साथ में यहां पर कई मिन्रस भी पाए जाते हैं कि दो मेंड अपकुपेशंग पिपल इज अग्रिकल्चर डेरी फॉर्मिंग अन्माइनींग यहां कीलों का मुख्य बेसाय जो है एक्री कल्चर यानि खेती है डेरी फॉर्मिंग और माइनिग है दो फिपलाफ प्रेरी आफ्यों ओर वर्डौवर्किंग एंड प्रेक्टिस commercial farming prairie के जो people हैं यह बहुत hard working बहुत कठिन मेहनत करते हैं बहुत कड़ी मेहनत करते हैं और यहां पर commercial farming भी होती है commercial farming क्या होती है commercial farming means where crops are grown for sale in the market commercial farming का मतलब होता है जहां पर जो फसले उगाई जाती है यहां पर वो बाद में market भेज दी जाती है बेचने के लिए USA and Canada are two countries located in the prairie तो USA और Canada यहां के दो country है प्रेयरी के ग्रास लैंने ग्रास लैंड के मामले में scientific farming techniques like crop rotation continue plugging and strip farming or practice here promote high yielding फसल को बहुत अच्छा रखने के लिए यहां पर crop rotation or continuous plugging भी यूज होती है the forms are large and most of worker is done by machine like combines harvesters etc अगर खेत बड़े होते हैं तो यहां पर काम मसीनों से किया आता है जैसे कि combines or harvester से combine harvesters are machines which reap the crop thresh the grains and pack them in sacks यह जो है जो यहां के granary of the word prairie को पूरे विश्व का अन्भंडार भी कहा जाता है because here huge quantity of wheat are produced mainly for export to European and Asian markets क्यों क्योंकि यहां पर जो ग्यहूं पैदा किया जाता है वो पूरे यूरोप और Asia के market में भेज जाते हैं dairy farming is another major industry यहां की dairy farming एक बड़ी इंदस्टी है the wealth of dairy farming extend from the Great Lakes to Atlantic Coast in the East dairy farming यह जो है यहां पर Atlantic Coast तक फैली हुई है tall nutritious grasses of eastern parts are very suitable for dairy cattle यहां की जो लंबी लंबी पौश्टिक घासे हैं वो पसूँ के चारे के लिए बहुत अच्छी है अर्था dairy उद्योग के लिए यह बहुत फायदेमंद है milk butter cheese are produced in large quantity यहां पर milk butter और cheese यह बहुत बड़ी मात्रा में होती है cattle rearing and agriculture have promoted setting up to food processing industry in this region यहां पर पसूपालन और खेती का काम बहुत तेजी से बढ़ड़ा है और यह इंडेस्टी के रूप में फैल रहा है लार्ज मिन्रस डिपॉजिट साफ कोल एंड आइरन और और अल्मोस्ट लेवल लेंड आप दे प्रेयरी हैब एंडेटवर्पिंग गुड़ नेटवर्क आप रोड रेलवें इनलेंड वाटर वैस्ट यहां पर काफी सारे मिन्रस की डिपॉजिट पाए गाया है इसमें कोल और आइरन ओर की जिसके कारण यहां पर रोड का नेटवर्क रेलवें रेलवें के पास रहते हैं इसमें कि स पॉलिज इंडियन पोली कंस्वस एं देंवर और इंपर्टेश्टिय अनुम्टक्षेटान लिक्स हैं इंपर्टेश्टटा हैं उड्रमांत।टब्र। इंपर्टेश्ट्टेश्टियल सेंटर एंदंडैस्टियलस सेंटर हैं वाईल अन्द Corneton and तर्गरी वीणिप्य को प्रेज़ी का गेटवें भी कहा जाता है तो नेक्स है बेल्ट प्लेट साफ अपरीका और काल्ड जो साउथ अपरीका के घास के मैदान है उनको वेल्ट से जाना जाता है it is located in the eastern part of plato of South Africa ये जो है southern पर्ट के पास पाए जाते हैं इस बीड्पेक स्बर्ग मांटें इन सौथ सीष्ट एन कालाहरी डेजर्ट इन नॉर्थ वेस्ट और ये जो वेल्ड के घासके मेंदान पाए जाते हैं यह साथ अफरीका के ड्रेकन वेस्ट मांटेन साथ इस्ट में और कालाहरी देजर्ट नौर्स वेस्ट के पीच में पाए जाते हैं बेड्स और रोलिंग प्लेटू विद वैरिंग हाइट रेंगिंग फ्रॉम 600 meters to 1100 meter और फ्रोलिंग प्लेट्ड यहां पर जो ओनेखे यहां पर इनगी हाइट से 1100 मेटर है दा हाइस्ट पार्ट इस दोनन आज था हाइवें धाएट रेंज विट विद्वेन 1200 meter at 1800 meter the middle weld range between 150 meter to 600 meter in height the reason is the reason is drained by river limpopo savi orange and its tributaries यहां पे जो नदियां पाई जाती है एक तो है limpopo एक है savi और एक है orange और या इसकी कुछ सहायक नदियां भी पाई जाती है अब है climate wind का climate कैसा होता है वेल्ड दा इंफ्लेंस आफ ओशेंस किलिरली फेल्ट इन दा climate here यहां पे आस्मान का यहां पे आस्मान की स्थरी जो होती है वो ठीक होती है क्यों क्योंकि जो है यहां पर जो ऑसियंस है उसियंगा प्रभाव यहां यानि समुद्र का प्रभाव विलकुल क्लाइमेट पर पढ़ता है एस कंपेर टू प्रेयरी दा वेल्स एक्स्पिरेंसेस मौडरेट क्लाइमेट प्रेरी की कंपेर में यहां पर मौडरेट क्लाइमेट पाजाता है विंटर सार कोल्ड एंड ड्राइवाइस समर्सार सॉर्ट एंड वार्म यहां पर जो जाड़ा पड़ता है ठंड़ काफी पड़ती है यहां पर और सुखा दोबी रहता है और यहां कि जो गर्मी होती है वो छोटी होती है गरम होती है क्लेमीट गेट कुलर As Height Increases यहां का जो जो खलमेट यहां पर ठंदा दिखाई पड़ेगा कभी-कभी बहुत बढ़ जाता है rainfall is low, यहाँ पर बारिश कम होती है, received mainly in summer, जादर तर तो जो बारिश होती है, summer में होती है, it decreases from east to west as the wind blow from Indian Ocean and give more rain in eastern region, यहाँ पर जो यह decrease होती है, कैसे, east से west की सरफ, यानि कि जो हवाय चलती है, wind चलती है, वो Indian Ocean से चल करके eastern region तक चलती है, the area often faces drought condition, कभी-कभी तो यहाँ सूखा भी पड़ जाता है, natural vegetation and wildlife, wilds are temperate grassland and grasses बहुत ताल and short, bushes scattered trees from the vegetation cover of the area, यह जो यहाँ बेल्ड के grassland पाए जाते हैं, यानि बेल्ड के घास के मैदान पाए जाते हैं, यह जो घासे होती है, टाल होती है, कभी-कभी यहाँ बुसस भी होती है, छितरी- restricted to the riverbanks and higher slopes, यहाँ जो पेड़ पाए जाते हैं, नदियों के किनारे पाए जाते हैं, और यह कभी के slopes में भी पाए जाते हैं, wildlife includes lions, leopards, cheetahs, giraffe, spring box, etc. यहाँ पे जो यह जानवर पाए जाते हैं, इसमें के lions है, leopard है, cheetah है, giraffe है, spring box है, यह पाए जाता है, but there are numbers are, but there are numbers are dwindling because of reckless hunting and poaching, यहाँ पे अबयद सिकार बहुत होता है, जानवरों का अबयद सिकार बहुत होता है, several national parks and wildlife centuries have been set up in order to protect these animals and promote tourism, यहाँ पे कई national park पाए जाते हैं, कई wildlife centuries पाए जाती है, जिससे की tourism industry को बढ़ाया जा सके, people's, the chief occupations are animal rearing and mining, यहाँ के लोगों का मुख्य बेशाय जो है, पसुपालन है और mining है, agriculture is not an important activities, activity because of scantry rainfall and poor soil, यहाँ पे agriculture बहुत ज़्यादा तो नहीं हो सकती है, कारण क्या होता है, क्योंकि यहाँ पे rainfall बारिस कम होती है, और मिट्टी भी बहुत अच्छी quality की नहीं है, however, wherever soil is fertile with rainfall, sufficient crops like maize, wheat, burlay, oats and potatoes are grown, यहाँ पे crops होती है, maize, यानि की मक्का पाया जाता है, गेहूं की भी खेती होती है, बरले की खेती होती है, oats होते है, potatoes भी यहाँ ग्रोण की आते है, certain cash crops like tobacco, sugarcane and cotton और also grown, यहाँ पे कुछ cash crops है, यानि की tobacco तंबाखू की भी खेती होती है, sugarcane गन्ने की खेती होती है, और cotton यानि कपास की भी खेती होती है, animal rearing is an important occupation, यहाँ पे पस्व पालन मुख्य बेऊसाय है, while sheeps are reared in cooler and dry regions, cattle rearing is practiced in warmer and wetter areas in eastern parts, यहाँ पे भी भी खेती है, भी खेती होता है, sheeps are rear to wool, यहाँ भी खेती है और merino and angora are two good breeds of sheep that yield high variety of wool, merino और angora, यह दो तरह की भी खेती हैं, जिसमें की काफी अच्छे उन निकाले जाते हैं, dairy products like butter and cheese are produced for export, यहाँ dairy product में अगर यह butter और चीज का भी एक्सपोर्ट किया जाता है, meat and leather are also obtained from the cattle reared here, यहाँ पे meat और leather यानि की meat और leather भी यहाँ पे किया जाता है, मतलब meat और leather जो पसुपालन से पाया जाता है, the world has rich reserve of gold, uranium, diamond, coal and iron ore, world में जो पेल के grassland हैं, यहाँ पे gold भी पाया जाता है, uranium पाया जाता है, diamond पाया जाता है, coal पाया जाता है, iron ore पाया जाती है, while Johansberg is famous as gold capital of the world, जबकि Johansberg जो यहाँ का पूरे world की gold capital कही जाती है, kimberley is famous for diamond mines, kimberley जो है यहाँ का famous है, यह diamond mine के लिए, several mills based industries like iron and steel, metal products, machinery, railway equipment and diamond industries have come up in this region, यहाँ पे iron और steel industries, metals की यह सब भी यहाँ पे industry धिर धिर आ रही है, certain agro-waste industries of region are woolen textile, food processing, dairy and leather products, कुछ और industries भी यहाँ ग्रो कर रही है, इसमें की woolen industry है, food processing है, और dairy और leather industry है, the presence of industries have promoted excellent network of roads and railway, यहाँ पे धीरे धीरे road का network और railway का network बहुत तहीं से ग्रो कर रहा है, यानि कि promote कर रहा है, major cities are also connected by airways, यहाँ के कई बड़े सहर जो है, वो अब हवाई मार्ग से भी जोड़ रहे हैं, इस तरीके से आपका यह chapter खतम हुआ, चैनल को subscribe करना मत भूलिएगा, ओके, thank you.